हाई फ्रेंड्स मैं शेफ अनीता ग्रियोतरी अपने चैनल ट्रिपिल डिलाइट में आप सबका स्वागत करती हूँ आज हम बनाना सीखेंगे रक्षा बंदन स्पेशल केसरिया खीर पांच लोगों के लिए ये खीर बनाने के लिए हम सबसे पहले समग्री नोट कर लेते हैं हमें चाहिए दूद एक लीटर चावल एक छोटा कफ ये चावल हमने दो गिंदे पहले भीगो के रखे हुए हैं जिससे कि जब हम इसको दूद में डालेंगे तो ये जल्दी पकेंगे चीनी चीनी स्वादरू सारा अपले सकते हैं कुछ लोग कम तीठा पसंद करते हैं और कुछ लोग जादा मेवा में जो हमने आप पे मेवा ली हुई है उसमें हमने लिये हैं मखाले गरी बादाम किश्मेस इलाइची पाउडर चिरोंजी केसर केसर को हमने दूद में विवो के रखा हुआ है जिसको डालने पे कलर बहुत अच्छा आएगा तो आए दोस्तों हम सबसे पहले इसको बनाने की विदी देखते हैं सबसे पहले हम दूद को गैस पर चड़ा देते हैं गरम होने के लिए जितनी वे आपका दूद गरम होगा गैस पर आप अपने मेवे को तयार कर सकते हैं जैसे कि यहां पर देख रहे होंगे हमने बादाम अल्रेडी काट के रखे हुए हैं आप बादाम को बिना चीले भी काट सकते हैं और चील के भी यूज कर सकते हैं दोस्तों रक्षा बंदन स्पेशल केसरिया खीर मैं आपको इसलिए बनाना सिखा रही हूं क्योंकि यह बेहत सिंपल दिश है जिसे कि हर घर में लोग पसंद भी करते हैं खीर को और रक्षा बंदन का तयोहार एक ऐसा तयोहारा है कि हर बहने अपने भाई को अगर यह बना हं उसे हैं वह हम को अधास और देते है दोस्तों चावल हमने डूब में डाल दिये हैं अब हम हम इसको हर एक मिनिट पे चलाते रहेंगे क्योंकि अगर हम इसको दो पांच मिनिट पे चोड़ देंगे ना तो यह खीर हमारी नीची लग सकती है इसाए में ज़रु जरूरी ह कि हम हर एक मिनट पे इसको चलाते रहें दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैं हर एक मिनट पे इस खीर को चला रही हूं ताकि यह नीचे लग ना पाये अब इसके साथ ही हम इसमें एड करेंगे मेवाद सबसे पहले हम इसमें मखाने डाल देते हैं इसके बाद गरी इसके बाद बादाम किश्मिर्स चिरोंजी दोस्तों इलाइची पाउंडर हमने अभी इसली नहीं डाला है कि विश्भू के लिए डाला जाता है और उसे हम बाद में यूज करेंगे केसर भी हम बाद में यूज करेंगे जब खीर हमारी पक्के तयार हो जाएगी जिससे की कलर अच्छा है दोस्तों हम इसमें अपनी सारी मेवा एड कर दी है केसर और इलाइची पाउंडर को छोड़ कर आदे अब आप देख रहे होंगे कि इसमें दूद में जब अबाल तेजी से आए तो आप गैस दीमी कर दें और दीमी गैस पे इसको पकने दें नुझायाद कृषण कर देकिया है यह मारी खीर भड़़प पक के तयार हो चुकी है अब इसमें अब हिसमें चीनी अड करते हैं चीनी आपकना सार्त लाइट कर सकते हैं जो लोग जादा मीळा घाते हो और जादा मीळा पसंद रखते हैं वो कम भी यूज कर सकते हा प्तिकों कुछ शोकराणके थैटे ऊचोफें शोकराणके चिनिकों ओसे ताली आङा चासे दैटिकों आधिकों नथे निगर्टीलिक शोने पड़ें अब हम इसमें केसर जो कि हमने पहले बिगो के रखी हुई थी वो एट कर देते हैं इसे कलर अच्छा आता है कि देखिए अब देखने होंगे खील का कलर भी काफी चेंज हो गया है अब हम इसमें बाउंड में सब करते हैं अब हम इसमें बाउंड में सब करते हैं यह देखिए खीर हमने अपनी बाउंड में निकाल लिए अब हम इसको थोड़ा सा उपर से गाण कर देते हैं आप कोई भी सुखे मीवे यूज कर सकते हैं जो भी आप पसंद करते हों मेवा यह देखिए मैंने इसमें जो है थोड़स बारीक कटे हुए बादा मेट करें हूं थोड़ी जी केसर में उपर डाल रहे हैं इसको गाणिशिंग के लिए यह देखिए अब हमारी रक्षबंदनी स्पेशल केसरिया खीर तयार है दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो सब्स्क्राइब बटन पे लाइक करना ना भूले दोस्तों पेजिए कोड़ी चना आपके लाइक लाइक लेगे से साथल के लाइक में आएक लाइक लक्षबंदन सेर्ट के लाइक लेंज पराइब यह वेभाए नावगान टना ना भीवर्टों अजी जीए अ